अमेरिका के अटलांटा में रविवार को अड़सठवां मिस यूनिवर्स समारोह आयोजित किया गया, जिसमें दक्षिण अफ्रीका की zozibini tunzi इस साल की मिस यूनिवर्स चुनी गई हैं। इस ग्रैंड इवेंट में दुनिया भर की 90 सुंदरियों के बीच तगड़ी टक्कर हुई। इसके चलते इवेंट में कई मॉडल्स रैंप वॉक करते हुए गिर भी पड़ी, लेकिन घबराने या कॉन्फिडेंस खोने की जगह वे वापस उसी जलवे के साथ रैंप वॉक करती नजर आई, जैसे उन्होंने शुरुआत की थी। इस इवेंट का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें एक सुंदरी रैंप पर वॉक करते हुए फिसल गई। मिस यूनिवर्स 2019 का खिताब जीतने के लिए अलग-अलग देशों की 90 सुंदरियों के बीच मुकाबला था। इस कॉन्टेस्ट के स्विमसूट राउंड के दौरान बिकनी पहनकर रैंप पर वॉक करनी थी तो कुछ कंटेस्टेंट लड़खड़ा कर गिर पड़ी। कॉन्टेस्ट के दौरान 25 साल की मिस फ्रांस मेवा कुक रैंप पर फिसल कर गिर पड़ी। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर इसका वीडियो भी शेयर किया है। हालांकि रैंप पर गिरने के बाद भी इनका हौसला कम नहीं हुआ। उन्होंने फिर उठकर कॉन्टेस्ट में भागीदारी जारी रखी। उनके इस हौसले के लिए वहां मौजूद ऑडियंस, जजेस और होस्ट ने तालियां बजाकर मेवा कुक का हौसला बढ़ाया। दक्षिण अफ्रीका की zozibini tunzi को मिस यूनिवर्स का खिताब दिया गया। इस दौरान वो गोल्डन ड्रेस में नजर आईं। उनके परफॉर्मेंस और कॉन्फिडेंस से जजेस काफ़ी इंप्रेस हुए और zozibini tunzi को मिस यूनिवर्स 2019 चुना गया। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.